चलें यहाँ पे कोई विजय हिंदू आए हैं। हाँ जी, विजय हिंदू, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर।
हाँ जी, नमस्कार।
हेलो अ, ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि Buddha को ज्ञान कैसे मिला था पीपल के पेड़ के नीचे सर कौन से चमत्कार से?
हुँ। हुँ। कौन-सा ज्ञान मिला था ज़रा वो बता दीजिएगा मुझे?
मैं वही तो पूछ रहा हूँ आपसे, आप लोग बोलते हो ना महावंश, दीप वंश अ, सुत्त पिटक सब में यही तो लिखा है कि पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान मिला था।
हुँ। कहाँ का है कहाँ की किताब है कहाँ का किताब है ये महावंश?
कहाँ? लंका की किताब है ल- ये जो महावंश मैंने पढ़ा है।
दीपवंश? बताइए लंका के लंका की किताब है। लंका में आप Buddha को खोज रहे हैं, हैं? अच्छा कौन-सा ज्ञान मिला था वो बताइए हमें?
वही तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कौन-सा ज्ञान मिला था मतलब Buddha को कि आप लोग
नहीं, आपने कहा कि आपने कह रहे हैं पूरा जवाब भी तो नहीं दे रहे हैं ना। आपको या तो ये पूछना चाहिए था कि Buddha को कौन-सा ज्ञान मिला था, आप कह रहे हैं पेड़ के नीचे क्या ज्ञान मिला था। भई एक चीज़ बताइए आप कि आप पहले क्वेश्चन अपना क्लियर कर लीजिए कि आपका क्वेश्चन क्या है?
नहीं हुँ, हुँ।
Buddha को क्या ज्ञान मिला था ये या पेड़ के नीचे बैठने से ज्ञान कैसे मिला ये?
हाँ, मेरा क्वेश्चन ये है कि जिस पेड़ को हम लोग पूजते हैं, आज भी बना है, जहाँ पर उन्होंने ए, बोधि वृक्ष जिसको बोलते हैं, तो मतलब वहाँ क्या हुआ था आप बता सकते हैं क्या?
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
मैंने यही पढ़ा है कि उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था, यही पढ़ा हूँ मैं बचपन से और अभी भी बहुत किताबों में पढ़ता आ रहा हूँ और अब सच्चाई क्या है आप बता दीजिए।
हुँ, हुँ। अच्छा, Buddha को कौन-सा ज्ञान मिला था ये भी तो आपने पढ़ा होगा ना? जब इतना पढ़ा है तो ईश्वरीय ज्ञान?
नहीं, मैंने नहीं पढ़ा, मैंने तो ईश्वरीय ज्ञान मिला था।
कौन कौन बोला आपको कि ईश्वरीय ज्ञान मिला था?
हाँ, म
ये कौन बताया आपको कि ईश्वरीय ज्ञान मिला?
ये सब किताबों में राहुल संकलन की एक किताब है, उसमें मैंने पढ़ा है।
हैं? क्या नाम था उनका राहुल संस्कृत्यायन का? पूरा नाम क्या था उनका?
अ, किताब उम, लंका सुत अवतार क कोई नाम की किताब है, उसमें मैंने पढ़ा।
हुँ। त लंकावतार सूत्र कौन-सी सदी की किताब है?
ये मैं नहीं पता सर, सदी की नहीं पता, बस अभी की संस्करण पढ़ा था मैंने।
बताइए।
हुँ।
बताइए, अभी के संस्करण पढ़ा था आपने लंकावतार सूत्र लंकावतार सूत्र जो अच्छा भारत में जब देश आज़ाद हुआ, जब अंग्रेज़ आए थे त अंग्रेज़ जब आए थे तब भारत में buddhism था, उसकी किताब थी कोई?
तो आप कौन से
बताइए। क्यों विजय हिंदू?
तो आपको कैसे पता चला कि Buddha थे? तो आपको कैसे पता चला कि Buddha थे?
उसका तो पता है ना, उसका तो वो बता रहा हूँ कैसे पता चला।
किस
उसके लिए 1888 में विलियम्स पेपे जो हैं, उन्होंने एक्सकेवेशन किया था, पिपरहवा एक्सकेवेशन नाम सुना है आपने?
नहीं, मैंने नहीं सुना, थोड़ा बहुत उम, पढ़ा था बस हो गया वही वो जो खोज किए थे, क्या नाम उनका? भरहुत-वरहुत जो खोज किए थे उनको जानता हूँ मैं।
हुँ। अच्छा, उसको जानते हैं। तो पिपरहवा जब एक्सकेवेशन हुआ, तो उस पिपरहवा एक्सकेवेशन में ये देखिए मैं आपको एक रिसर्च पेपर शेयर कर रहा हूँ, हेरी फ़ाल्क का है ये।
हुँ।
तो उस एक्सकेवेशन से एक बात पता चली कि वहाँ पे लिखित रूप में कोई चीज़ मिल गया था और उससे भी पहले चाइना के कुछ ट्रैवलर्स आए थे भारत में, जो अपनी किताबें जो हैं यहाँ से लिख के लेके गए थे। तो जब किताबें लिख-लिख के ले गए थे वहाँ से बात पता चली कि भारत में बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी होती थी, विदेशों में एक धर्म था, Buddha धर्म, तो लोगों को पता चला कि अच्छा भारत बाहर से लोग भारत में पढ़ने आते थे, बहुत सारी जानकारी मिली थी। ये देखिए ये लिखा हुआ है एसेस ऑफ the Buddha, ये दिख रहा है ये आपको?
ठीक है सर, वो मैं आपकी बात मान गया, लेकिन मेरे को क्लियर कीजिए कि बोधि वृक्ष
ये अ, पढ़िए ना किसने लिखा है, सब क्लियर करेंगे। एक पढ़िए ना ये क्या लिखा हुआ है? नाम पढ़ रहे हैं कौन लिखा है ये? नाम पढ़ सकते हैं इनका?
मैं मोबाइल में हूँ सर हैरी फाल क्या नाम है थोड़ा
अरे इतना ज़ूम कर दिया है मैंने। हाँ, हैरी फाक बर्लिन। ये क्या लिखते हैं? Piprahwa is the site of a well known stupa due north of Gorakhpur in north eastern Uttar Pradesh and less than a kilometre south to the Nepalese border.
hmm.
It can be seen on Google Earth at इतना वो दे दिया वहां का। The stupa became famous after its opening up the local land owner Williams Pepe in January 1898. He unearthed the big stone chest at the base of the stupa and found in one crystal and four soap stones caskets, all five used as reliquaries. देख रहे हैं, the lid of one of the latter carried an inscription in Brahmi characters that spoke of the Buddha of the Shakyas, a clear reference to the Shakyamuni, the historical Buddha. समझ रहे हैं ना? ये रिसर्च पेपर बता रहा है कि 1898 में जो स्तूपा की खुदाई हुई उसमें धम्म लिपि में लिखा हुआ ईसा से भी 400 साल पुराना, उससे भी ज्यादा पुराना जो है ये मिला था, स्तूपा मिला जिस पर क्लियरली लिखा हुआ था कि ये Buddha ऑफ द शाक्या हैं, लिखित रूप में। मतलब ये नहीं कि कहीं पे वो मिल गया, केवल बोन्स मिल गया, एक लीड मिल गया तो कोई कह देगा कि अरे Buddha का थोड़ी, किसी और का भी हो सकता है। तो उसके ऊपर बाकायदा लिख भी दिया गया था कि ये Buddha ऑफ द शाक्या है, clear reference the Shakya Muni, clear historical Buddha का क्लियर रेफरेंस दिया गया था।
ठीक है।
अब ये ये खुद बता रहे हैं, आप समझ गए ना?
मैं ये बात समझ गया सर लेकिन
अब बोलिए।
हाँ, मैं ये समझ मतलब ये पूछना चाहता हूँ कि जो बहुत सारी किताबों में पढ़ा हूँ, ज्ञान मिला था, तो क्या ये बात गलत है क्या?
तो अब सवाल यही है ना कि कौन सा ज्ञान मिला था? आप तो कह रहे थे ईश्वरीय ज्ञान, पता नहीं कहाँ से आपने पढ़ लिया। ईश्वरीय ज्ञान, वो तो ईश्वर को खुद ही नहीं मानते थे।
नहीं।
उन, उनके यहाँ तो आज भी जो बुद्धिस्ट जो लोग होते हैं उनके यहाँ तो माना ही नहीं जाता है, उनके यहाँ तो ईश्वर ही नहीं माना जाता है, buddhism में तो ईश्वर ही नहीं है। हम्म।
तो क्या हुआ था मतलब अ, बोधि जो बोधि वृक्ष वो पूजा जाता है मतलब मानते हैं, मतलब बौद्ध धर्म में बहुत पवित्र माना गया है, तो वहाँ पर क्या हुआ था सर मतलब क्या हु क्यों माना जाता है?
हम्म। हम्म। अच्छा, Buddha की क्या शिक्षाएं हैं, मुख्य शिक्षाएं क्या है? नाम सुना है आपने कभी? Buddha की मुख्य शिक्षा क्या है?
5 5 सिद्धांत हैं, झूठ मत बोलो और 5 आर सिद्धांत हैं उनके और त्रिपिटक में जो है, जितना पढ़ा हूँ मैं उतना जानता हूँ सर, ज़्यादा नहीं पढ़ा हूँ।
क्या है? हम्म। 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 ठीक है, जितना भी पढ़े हैं, ये बताइए कि ये जो पांच आपने पढ़ा है कि झूठ नहीं बोलो, ये पढ़ लिया आपने, झूठ नहीं बोलो, और आपने पढ़ लिया कि नशा मत करो, व्यभिचार मत करो, हिंसा से बचो, ये सब पढ़ लिया ना आपने?
हुँ।
तो ये चोरी मत करो।
जी, जी।
अगर कोई व्यक्ति जो है, मान लेते हैं पेड़ के नीचे ही बैठा हुआ है और ये इतनी अच्छी बातें बता दिया और उन्होंने कह दिया कि हर इंसान दुखी है, उन्होंने चार आर्य सत्य बता दिया कि हर व्यक्ति जो है दुखी है, दुखी है तो कुछ भी है, चाहे उसके पास पैसा हो तो, नहीं पैसा हो तो, थोड़ा सा पैसा हो तो, या फिर कुछ और भी चीज़ हो या नहीं हो, तो भी वो दुखी है, दुःख तो वो खोज लेगा ना। तो हर दुःख का कारण होता है और कारण का निवारण होता है और निवारण कैसे किया जाए, उसके लिए अष्टांगिक मार्ग होता है। तो ये सारी चीज़ें अगर कोई सुन सुन ही तो नहीं रहे ना आप।
देखिए, Buddha को तो मान हुँ।
अगर ये बातें कोई खोज के बता रहा है, कहीं पे कोई अपना सोचा है उसके बारे में, उसको समझा है, अपना एक गहरा उनका अनुभव रहा है, लगातार ट्रैवलिंग किए हैं, ऐसा थोड़ा है कि पूरे 6 साल पेड़ के नीचे बैठे थे। आपको लगता है कि 6 साल पेड़ के नीचे बैठे थे? या कहीं-कहीं घूम-घूम के भी अलग-अलग काम किए हैं?
नहीं। नहीं, मुझे भी नहीं लगता कि 6 साल बै-
एक बार तो बेहो- ए- हाँ, एक बार तो बेहोश भी तो हो गए थे, ख- भूख के मारे, व्रत भी तो किए थे।
हुँ, हुँ।
कि नहीं किए थे? जब उनको किसी ने बता दिया था कि आप भूखे पेट रहोगे तो आपको कुछ मिल जाएगा, तो भूखे पेट भी रहे थे, वैसे भी तो उनकी मूर्तियाँ मिलती हैं। तो उन्होंने अपने अनुभवों के आधार पर जो चीज़ सीखा उसी को कहा जाता है कि Buddha का वही ज्ञान था।
हुँ।
आप अपने अनुभव से आज तक कुछ नहीं सीखे हैं, विजय हिंदू, बताइए। आपको भी तो अनुभव हुआ होगा ना, हर चीज़ तो पढ़ के ही नहीं सीखे होंगे ना, कुछ ना कुछ तो आपका अनुभव, कुछ न कुछ तो आपका एक्सपीरियंस भी रहा होगा।
मैंने थोड़ा बहुत हाँ, हाँ। बहुत कुछ बहुत कुछ सर।
अच्छ- अच्छा अच्छा एक चीज़ और बताओ, कोई कंपनी है, जितनी भी कंपनीज़ हैं, सारी कंपनी जो हैं किसी से सीख के ही बनती हैं या कुछ जो सीखी रहती हैं उसके आधार पर वो उनका जो एक्सपीरियंस होता है उसके आधार पर कुछ नया सोच के बनाती हैं सामान, जो रिसर्च आगे बढ़ता है या सब चीज़ पहले से किताब में लिखा होता है उतना ही पढ़ के वो काम करती हैं? बताइए।
नहीं, नहीं, कुछ चीज़ें अपने से कुछ चीज़ें अपने से बनती हैं और रिसर्च किया जाता है कुछ और कुछ अ, कुछ जो है तो प्रोडक्शन होता है।
हुँ।
अब एक कहावत है कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, तो अगर हम वैज्ञानिक रूप से बात करें तो जब अ, ज़रूरत पड़ती है तो कुछ चीज़ें अपने से क्रिएटिव होती हैं और कुछ चीज़ें जो है तो नकल करके बनाई जाती हैं, तो दोनों संभव होते हैं।
हुँ, हुँ। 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 नकल तो वो बनाएगा ना, जो नकल बनाएगा उसका तो तुरंत नकल पकड़ में आ जाता है ना। नकल जो बनाएगा उसका तो सॉलिड भी चीज़ सॉलिड भी चीज़ अवेलेबल होता है, तो तुरंत ही वो हो जाएगा कि ये तो उसका नकली है, उसका डुप्लीकेट कॉपी है, तो तुरंत पता चल जाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल-
तो आप कुल मिला के ये बात यहाँ पे आ गई है कि हर इंसान अपने ज़िंदगी में अपने अनुभव से सीखता है।
हुँ, हुँ, बिल्-
आपका माइंड शार्प है, तो आप तेज़ी से सीखते हैं, आपका माइंड शार्प नहीं है तो पहले माइंड शार्प किया जाता है, जब माइंड शार्प हो जाएगा तो आपके सोचने-समझने की चीज़ें तेज़ी से बढ़ जाती हैं।
देखिए, मैं देखिए, मैंने जहाँ तक देखिए
तो बस वही चीज़ है, Buddha ने Buddha ने भी पेड़ के नीचे जब बैठे या घर से बाहर निकले, बच्चों से बाहर निकले, बीवी से बाहर निकले, पूरा 24 आवर जब उन्होंने अपने को समय दिया, सिर्फ़ सीखने में समय लगाया, तब जाके वो कुछ सीखे और कुछ समाज को दिए। जो अ, व्यक्ति घर में रहता है, तो घर परिवार में आप रह रहे हैं, तो समाज के लिए कितना समय दे सकते हैं? 8 घंटा, 10 घंटा, 12 घंटा, इससे ज़्यादा थोड़े समय दे पाएँगे।
उसके बाद से आपका समय घर पे जाएँगे, तो आप बच्चों के साथ बिताएँगे, माता-पिता के साथ बिताएँगे, घर के भाई-बंधु, अगल-बगल, पड़ोस-वड़ोस से बातचीत में बिताएँगे, टीवी देखेंगे, कुछ न कुछ तो करेंगे। पूरी तरह से आप कॉन्सन्ट्रेट नहीं रहेंगे। पर वहीं आप देख लीजिए कि जो व्यक्ति घर से बाहर निकल के जैसे जहाँ रिसर्च होता है, वहाँ क्या किया जाता है? प्रॉपर चौबीसों घंटे की सुविधा दी जाती है, साइंटिस्ट को। वो बैठ के पूरी तरह से डेडिकेटेड होके अपना काम कर सकता है, चौबीसों घंटा में कभी भी काम कर सकता है। तो ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि हाँ, तब जाके वो कुछ नया खोज पाता है।
जी सर, अब मेरा दूसरा क्-
हाँ, बोलिए, बोलिए और क्या कहना है आपका?
जी, मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपने गुप्त काल को जो है, तो उसको Buddha बता दिया है, जबकि जो अ, पूना ताम्रपत्र मिला है, जो प्रभावती गुप्त थी, चंद्रगुप्त की ए, मतलब वो ठीक है ना?
हुँ। हुँ।
जो पत्नी थी, तो बेटी बेटी सॉरी बेटी थी, तो उन्होंने ए- पूना ताम्रपत्र में जो लिखा है संस्कृत भाषा में, मैं दिखा दूँगा, साइट भी है।
हुँ, हुँ।
तो उसमें उन्होंने अपना गोत्र धारण गोत्र लिखा है और जो जाति लिखी है वो वैश्य लिखी है, यानी गुप्त काल, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त और ये रामगुप्त, विष्णुगुप्त पूरा उनका जो है तो वर्णन है, वंशावली का वर्णन है। तो आपने Buddha कैसे बना दिया सर, किस उद्देश्य से मतलब? और उन्होंने वैष्णव थे, उन्होंने लिखा है कि वो वैष्णव थे, विष्णु के उपासक थे और बहुत सी मूर्तियाँ भी बनाई हैं उन्होंने।
आप अच्छा जी। आप दिखा दीजिए ना, सबूत दिखा दीजिए तो बड़ा अच्छा रह जाएगा। जब आप कह ही रहे हैं और साथ में सबूत दिखा देंगे तो ये बड़ा अच्छा हो जाएगा। लाइए दिखा दीजिए, हम लोग भी देखें भई कहाँ पे ये बात लिखी हुई है।
आप गूगल मैं तो अभी मोबाइल में हूँ सर, गूगल में सर्च कीजिए पूना ताम्रपत्र आपको बिल्कुल मिल जाएगा वो।
नहीं देखें, ये सब काम आप लोग ना बड़ा गड़बड़ काम करते हो। आप यहाँ आ जाते हो, आने के बाद से फिर क्या कहोगे ये सर्च कीजिए, वो सर्च कीजिए, भाई ये क्या है हमारा समय काहे बर्बाद करते हो आप? आप आए हो, आप सीधे अपना निकाल के दिखा दो ना।
नहीं।
हुँ, बताइए।
दिखाऊँगा सर, अगल- कल परसों आऊँगा तो दिखाऊँगा दिखाऊँगा, किसी दिन आऊँगा।
बोलिए। हाँ, तो परसों परसों आइएगा तब परसों बात कीजिएगा ना। अब बताइए गूगल पे कौन-सी वेबसाइट फेक वेबसाइट है, ओरिजिनल वेबसाइट है, यहाँ पे तुरंत खोल के उसकी ऑथेंटिसिटी है कि नहीं है, ये कौन चेक करेगा? हुँ, समय नहीं बर्बाद होगा? आप जब भी कोई क्लेम किया कीजिए, यहाँ खोल के सीधे, सीधे यहाँ पे दिखा दिया कीजिए, ताकि ये पता चले कि भई वो कितना सही है, कितना नहीं सही है।
ठीक है।
हुँ, अच्छा एक बात बताइए, आप ईश्वर को अच्छा ईश्वर को मानते हैं आप?
मैं वही बात करूँगा जो आप जान हाँ, मानता हूँ सर, ईश्वर को मानता हूँ मैं।
हुँ, कौन से वाले ईश्वर को मानते हैं आप?
मतलब ईश्वर एक है, निराकार है, प्राकृतिक रूप में जो है उसको मानता हूँ, वही अल्लाह है, वही गॉड है, वही ईश्वर है। बाकी आप ये जो कहोगे कि ग्रंथ वाले, तो ये ग्रंथ वाले नहीं मानता मैं, ब्राह्मणों को बनाए नहीं मानता।
अच्छा, रामायण महाभारत नहीं मानते?
मानता मैं मानता पहले भी कह चुका हूँ आपसे कि नहीं मानता।
हुँ।
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं।
अच्छा, वेद भी नहीं मानते?
नहीं, नहीं, ब- धार्मिक ग्रंथ कोई नहीं मानता मैं।
आपको लगता है कि ईश्वर और अल्लाह एक ही हैं?
मेरे को ये लगता है कि किसी ने ये धरती या पूरा ब्रह्मांड बनाया है, जो निराकार है, जो हमको दिखता नहीं और सभी उसके समान हैं। नदी ये नहीं कहती कि आप किसी धर्म, किस जाति के हो, वो पानी बराबर देती है।
हुँ।
हवा ये नहीं कहती कि आप किस धर्म जाति के हो, वो सबको देती है। लेकिन ये जो धार्मिक ग्रंथ है ना, ये भेदभाव करते हैं, जातिवाद करते हैं, इसलिए मैं इनको जो है जूते के नीचे रखता हूँ। मैं भी साफ-साफ बोल रहा हूँ और मैं कोई ब्राह्मण नहीं हूँ, बनिया हूँ और मेरा धर्म है बिज़नेस करना, ना कि मेरा ढोंग पाखंड करना, ठीक है ना?
आप तो रामायण तिवारी हैं, आप कैसे बनिया कैसे बन गए?
नहीं, वो तिवारी नहीं, वो मैंने लिखा था, वो मतलब वो बन गया था, बहुत पुरानी है।
अच्छा।
उससे मतलब नहीं है, उसमें मत जाइए, मेरे स्वभाव में जाइए आप कि मैं क्या हूँ, कर्म से क्या हूँ और सोच से क्या हूँ, उसमें जाइए।
हुँ। हुँ, हुँ।
और मैं एमटेक का स्टूडेंट हूँ, तो मैं कभी गलत का साथ नहीं दूँगा।
अच्छा, अच्छा आप कर्म से तो एक चीज़ मैं थोड़ा-सा दिखाना चाहता हूँ, देखेंगे आप?
जी। बिल्कुल, दिखाइए, दिखाइए। जी, जी।
चलिए, आपके guptaempire की आप बात कर रहे थे, तो आपके guptaempire का एक बड़ा रेयर मैंने इमेज निकाला है। ये ज़रा आप पढ़िए ना आपके guptaempire का, ये देखिए धम्मा लिपि में कुछ लिखा हुआ है। पढ़ सकते हैं आप? हि- नीचे हिंदी में अनुवाद भी कर दिया गया है।
ये महाराज श्री कुमार गुप्तस बस यही तो लिखा सर, इससे ज़्यादा क्या लिखा?
हुँ, हुँ। क्या लिखा है?
महाराज श्री कुमार
अच्छा, अच्छा। सीरी लिखा हुआ है, दिख रहा है सीरी और आगे लिखा है कुमा- पाली में लिखा है ना?
लेकिन ये पाली भाषा ये पाली भाषा का श्री लगता है। हाँ, हाँ, क्योंकि हमारे इसमें दोस्तों जो संस्कृत भाषा होती है, वो श्री केवल वो वाला एक एक अक्षर का होता है।
हाँ, पाली भाषा का। हुँ, हुँ। धम्म लिपि धम्म लिपि में सीरी लिखा हुआ है, श्री नहीं लिखा हुआ है, सीरी लिखा है।
जी।
यानी गुप्ता काल के लोग भी जो हैं, वो धम्म लिपि का प्रयोग, पाली भाषा का मिश्रित पाली भाषा का प्रयोग करते थे।
जी।
इसका यही मतलब हुआ ना?
जी, जी, जी।
अच्छा, ठीक है।
लेकिन संस्कृत भाषा भी
तो ये जो हाँ, तो संस्कृत वो संस्कृत थोड़े हुआ, मिश्रित हुआ ना वो, मिश्रित हुआ ना जिसकी आप बोल रहे थे कि हमने उसको बता दिया है कि बुद्धिस्ट बता दिया है, Buddha बता दिया है, जबकि वो तो हिंदू लोग थे।
हुँ।
एक चीज़ देखिए कि जहाँ ये जो लिखा हुआ है ना नीचे धम्म लिपि में, उसके ऊपर मूर्ति भी बनी हुई है।
अच्छा सर ये जो हुँ। हुँ।
आप बता सकते हैं ऊपर ही बैठे हुए कौन हैं?
ये तो Buddha जी हैं, साफ-साफ दिख रहा है।
नहीं, Buddha नहीं ना है, यही तो ख़ास बात है। ये कुमार गुप्त हैं। ये जो मूर्ति है ना, वो कुमार गुप्त की है। कुमार गुप्त बैठे हैं, नीचे धम्मचक्र है, शेर भी है दोनों तरफ।
इस तरह की मूर्ति में इस तरह की मूर्ति कुमार गुप्त की मैंने नहीं देखा सर कहीं भी।
हाँ, तो आप नहीं देखे हैं इसीलिए तो आपको हिंदू बता दिया गया है ना। हम लोग काम किए हैं तभी तो बोल रहे हैं ना। हम लोग जो काम करते हैं ऐसे थोड़े बोल देते हैं। भाई लिखित देखें, सुनिए सुनिए, जब भी किसी का इंस्क्रिप्शन मिलेगा, जब भी कोई चीज़ मिलेगा, उसकी व्याख्या आपको कोई भी कुछ करके बता सकता है।
ये उनके जी।
लेकिन यहाँ पे क्या है कि कोई राजा जो है अपना नाम ही लिखवा दे रहा है कि हम हैं, हम बैठे हुए हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं, Buddha की पोज़ में बिल्कुल मेडिटेशन कर रहे हैं, आप देख लीजिए, बिल्कुल Buddha के मेडिटेशन में और उन्होंने धम्म लिपि में बिल्कुल महाराज सीरी कुमार गुप्तस्य भी लिखवा दिया है, साफ-साफ सीरी लिखवाया है, श्री नहीं, सीरी लिखवाया है धम्मा लिपि में। और ये ऊपर जो है देख लीजिए सब लोग मेडिटेशन करते हुए, नीचे धम्मचक्र भी है, समझ रहे हैं?
हुँ, हुँ।
अब बता दीजिए कि इस चीज़ को देख के आपको नहीं लगता है कि आपके जो guptaempire है, वो guptaempire बुद्धिस्ट था। अगर वो ब्राह्मणवादी होता तो अपनी मूर्ति ना किसी यज्ञ हवन करते हुए बनवाते, मेडिटेशन करते हुए नहीं बनवाते। और वहाँ पे लिखवाते भी कि हम जो हैं एक वैदिक वो हैं, ब्राह्मणवादी हैं या हम ये काम करते हैं, लेकिन यहाँ पे उन्होंने नाम लिखवा रहे हैं या मेडिटेशन कर रहे हैं। ये प्रमाण है पूरा, ऐतिहासिक प्रमाण है।
अजं- अजंता गुफा जो है अजंता गुफा जो है वहाँ Buddha और हिंदू दोनों का संकलन मिलता है, वो दोनों की इज़्ज़त करते थे।
हुँ, हुँ।
नालंदा विश्वविद्यालय स्कंद गुप्त कुमार गुप्त ने
नहीं, नहीं, नहीं। नहीं, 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 नहीं मिस्टर अ, विजय हिंदू देखें जो आपने अजंता केव्स बताया, आपको पता है अजंता केव कब बना है?
ये चंद्रगुप्त ने बनवाया था ना, चंद्रगुप्त द्वितीय।
अजंता नहीं, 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 यही तो ख़ास बात है। अजंता केव जो है ईसा से 300-400 साल पहले बना हुआ है।
पांचवी शताब्दी सेंचुरी में बना था, पांचवी ईसा पूर्व में।
और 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 guptaempire में मतलब रिनोवेशन कह दीजिए या फंडिंग कीजिए या उसको जीर्णोद्धार जो कहा जाता है, वो समझिए, वो करवाया है। मैं दिखा देता हूँ आपको, वो भी आप देख लीजिए। हर चीज़ जानने का आपको अधिकार है ना, आप यहाँ आएँगे तो हम बिना बताए आपको जाने नहीं देंगे। ये देखिए अजंता केव्स है और अजंता केव्स के बारे में यूनेस्को में क्या डॉक्यूमेंट सौंपा गया है, पढ़ सकते हैं आप क्या लिखा है?
जी जी the first Buddhist cave एक मिनट सर समझ में नहीं आ रहा।
मोन्यूमेंट्स।
मैंने मैंने नहीं थोड़ा
मोन्यूमेंट्स। अच्छा आपने ये पढ़ लिया द फर्स्ट बुद्धिस्ट केव उसके बाद से आपको समझ में नहीं आया?
At Ajanta date from the second and first century BC during the Gupta period, fifth and sixth centuries AD, many more eh, मेरा मोबाइल थोड़ा सा वो ना richly decorated caves added to the original groups, the paintings and sculpture, sculpture at of Ajanta considered uh, masterpieces of Buddhist religious art have had a consider, considerable artist influence.
मेनी कोई बात नहीं, many more. hmm.
ठीक है सर मैं समझ गया लेकिन एक बात मैं देखना चाहता हूँ बोलना चाहूँगा कि मैं खुद गया हूँ अजंता का मैं खुद खुद गया हूँ दो बार घूमने।
हुँ। तो अब अब सु अब अब
वहाँ पर मैंने हिंदू बौद्ध दोनों का जो है तो सामूहिक वो देखा मैंने जो बहुत
हुँ, हुँ। नहीं, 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 नहीं। विजय हिंदू, अब एक चीज़ समझिए आप, जिस चीज़ को देख के आप हिंदू समझ रहे हैं, वो हिंदू का नहीं है, वो भी बुद्धिस्ट का है।
हम्म।
आपको पता नहीं क्यों लग रहा है कि वो हिंदू का है। हर चीज़ जो Buddha की या बुद्धिस्ट आर्ट या बोधिसत्व की जो मूर्ति है, उनके जो जितने भी आर्ट्स हैं, वो बुद्धिस्ट के हैं। आपको शुरू से बताया गया है कि ये हिंदू के हैं, हिंदू के था, इसीलिए आपने वहाँ देखा होगा तो आपको लगा कि वो हिंदू का है। वो बुद्धिस्ट का है, इसीलिए यूनेस्को भी यहाँ देखें चीख-चीख के कह रहा है द फर्स्ट बुद्धिस्ट केव, बोल रहा है कि बुद्धिस्ट का ही पहला केव मोन्यूमेंट्स है और सेकंड फर्स्ट सेंचुरी बीसी में बना। फिर कहता है during the Gupta empire fifth and six century AD many more richly decorated caves were added to the original group. The paintings and sculptures of Ajanta considered masterpiece of Buddhist religious art. यहाँ कहीं नहीं उसने कहा कि किसी ब्राह्मणिकल आर्ट या वैदिक आर्ट। अभी भी उसने क्या कहा, बुद्धिस्ट का, बुद्धिस्ट रिलीजियस आर्ट कहा और बुद्धिस्ट का केव्स बताया। तो guptaempire भी अभी मैंने आपको दिखाया कि वो खुद मेडिटेशन कर रहे हैं, नाम भी अपना लिखवा दिए हैं कि तुम लोग Buddha मत समझ लेना, हम मुझे ही समझना, मैं ही बुद्धिस्ट को फॉलो करता था। केव्स में भी वो बुद्धिस्ट आर्ट को ऐड करवा रहे हैं, तो वो सारे के सारे बुद्धिस्ट किए हैं। होता क्या है कि जब कुछ समय बीत जाता है तो लोग क्या करते हैं ना कि उन चीजों में परिवर्तन आता है ना। आप सोचिए 1930-32 की जो फिल्म बनती थी और अभी 2023 में जो बन रही है, 90 साल बाद जो फिल्में बन रही हैं, इन दोनों में कितना अंतर आ गया है। दोनों के क्वालिटी में, क्वांटिटी, हर चीज में अंतर आ गया है, टेक्नोलॉजी में अंतर आ गया है।
तो आप ये
तो वो सुन लीजिए, सुन लीजिए मेरी बात, सुन मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए।
मतलब आप ये
तो उसी तरह से जब guptaempire जब वहां पे अपनी चीजें बनवा रहा था, तो पहले से जो बुद्धिस्ट जो आर्ट थी उसमें तब तक 300, 400, 500, 600, 700 साल बाद से जो मॉडिफिकेशन हुआ था, जो नई नई आर्ट्स बोधिसत्वों की बन रही थी, उस चीज को भी उन्होंने ऐड करवाया। आपको क्या लगता है बोधिसत्वों को आप देखते हैं तो बोधिसत्वों को आप लोगों को आदत पड़ गई है विष्णु कहने की, शिव कहने की, कुछ भी कहने की आदत पड़ गई है, पर वो है बुद्धिस्ट का। आपको आदत पड़ गई है, आपको किसी ने बता दिया ना कि वो विष्णु है, है तो वो Buddha का, बुद्धिस्ट का। तो ये चीज है, इसीलिए आप अपने मन में ये जो लेके घूम रहे हैं, जय श्री राम लेके घूम रहे हैं यहाँ पे, और guptaempire का मैंने दो दो सॉलिड एविडेंस आपको दिखा दिया कि ये कोई भी वो नहीं है। और आप रामायण तिवारी हैं, आप कर्म से बनिया भले बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप बनिया <laughs> नहीं हैं, समझ रहे हैं ना। अब विजय हिंदू यहाँ बन के आए हैं आप। चलें फिर। और सुरेश गायकवाड़ लिखते हैं, इसको गीता पढ़ा दो, Buddha से क्या मतलब है इसको। सुकृति का भारत जो है लिखते हैं, कुंठित अभिव्यक्ति का परिणाम अंतहीन दास्ता होती है। उठो बहुजनों, देश को इस कुंठित मानसिकता से मुक्त करो। जय मंडल, जय भीम, जय जोहार जी।